नमस्कार आप देख रहे हैं हर्यार्णा न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चवी आईए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और हैली कॉप्कर हाथसे में शहीद हुए जवानों की याद में हरिक जवान के लिए एक यादगार पेड लगाकर उन्मीट पाउंडिशन पराड़ा ने उन्हें ग्रीन शन्हाज की दिए ताकि उन्हें सर्फ कुछ जिनों के लिए याद ना किया चाहें इसके लिए एक पेड लाला लाजपतराय भवन पराड़ा, चार पेड सरकपूर स्टेडियम, चार पेड ग्राम सचिवालय सरकपूर, दो पेड भगवान वालिमी की प्रचार समीती ओफिस और दो पेड देरास तिरसगर में सतबरू रविदास जी महराज जी के आश्रम मे उमीद फाउंडेशन के प्रधान मनपीर सिंग ने बताया कि इस लेक काम को पूरा करने में उमीद फाउंडेशन के सदस्तिय, पवितरदास मॉंटी यूसे, गगन ट्रहल, अमन तर्बन कोच, मनपीर सिंग सोनी, दलविंदर सिंग, धर्मवीर बराड़ा, रजनीश कालरा चवी चावला, रुहित सांगवान, दविंदर गाय, गगन दीब कौर और उमीद फाउंडेशन के बहार बैटे सिदस्तिय, परमिंदर यूके, पम्वु कनाड़ा, रंदीब यूसे और बाकि सिदस्तिय शामिल रहे, बराड़ा से हमारे जिरा संबाद्धा ता पून की रिपोर्ट. उसके बाद में फिर सर्कू स्टेडियम ग्राम सचीवाल है, और इसके बाद वालमकी आश्रम जी और यहां पर संद महराजी के यहां परागाम ने समापन किया है, तो अपनी फाउंडेशन की तरफ से एक छोटा सा मैसिज मैं और सब से रिक्वेस्ट करना जाता हूं, कि अ हमारा सेयोग करें, जहां जहां गाओं में अपने घर में जरूरी नहीं है कि वो पराड़ा में ही है, पराड़ा के आस्ताओ स्कूल, जहां पर भी वो पेड़ बड़े हो सकें, तो इसकी जितनी हिमत है, एक दो पांच अगर वो लगा सकते हैं, तो ठीक है, या हम से कॉंट हमारे फेस्बूक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर करें, साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और ताजा ख़बरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले